पाकिस्तान आपके लिए जिंदाबाद होगा, हमारे लिए हिंदुस्तान जिदाबाद है, भारत जिंदाबाद है, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ आज आ दिलचीर के दिखलाऊं वतन का नक्षा, मेरा भारत मेरी सांसों में समाया हुआ है कि जो प्रधान मंतरी जी का इंटर्व्यू ले जो फिल्मी स्टार जो उनसे पूछे कि आप आम चूस के खाते हैं कि काट के खाते हैं उसके लिए तो रेज कॉर्पेट भी छा है लेकिन वो शारुखान जो पूरी दुनिया में भारत के तिरंगे का मान बढ़ाता है जिसे फ बहुत बहुत धन्यवाद उपसभापती महोदे मैं अब्दुलवाब साहब द्वारा लाए गए इस रिजूलिशन के समर्थन में बात करने के लिए खड़ा हूँ इसी ठके हुए दस्ते तलब से मांगते हैं इसी ठके हुए दस्ते तलब से मांगते हैं हम अपने जखमों का मरहम तो कब से मांगते हैं वो भीक मांगता है हाकिमों के लहजे में हम अपने बच्चों का हक भी अदब से मांगते हैं उपसभापती महोदे यह जो जिसमें मुसल्मानों के सेक्षिक और सामाजिक पिछडे पन पर चर्चा उद्रित कर रहा हूं में इसे। मुझे हैरत है तभी राकेश सिना जी बात कर रहते हैं अभी नहीं है शायद कहीं चले गए हैं आसपास उन्होंने अपने भाशन में 23 बार सबका साथ सबका विकास की बात की अभी गीता जी बोल रही थी उन्होंने भी कहा कि सबका साथ सबका विकास का बजट आया है लेकिन यह जो resolution है इसके विरोध में, विरोध में क्यूं है, मैं समझी नहीं पा रहा हूँ, अगर आप सबका साथ, सबका विकास का दावा कर रहे हैं, सबका साथ, सबका विकास के नारे लगा रहे हैं, तो अगर एक particular community जो सचर कमेटी की सिफारिशों में यह तै हो गया है, कि वो द विरोध में हैं क्यूं, दरसल यह वही मान सिखता है, जो लगातार काम कर रही है, जिसके तहत, अमरित काल में भी, जो बजट पेश किया जाता है, उसमें जो संख्यकों का बजट है, उसमें 38% की कटोती की जाती है, और फिर कहा जाता है, कि हम सबका साथ, सबका विकास का दावा कर रहे है, यह कौन सा सबका साथ, सबका विकास का दावा है, मदर्सों के जो सिख्षक हैं, उनका कई-कई साल से, कई-कई साल से उनको वेतन नहीं दिया गया है, हमारे पास उनके फोन आते हों, कहते हैं कि हमारी बात सदन में उठाइए, हम भूकों मर रहे हमारे घ सब का विकास यह कैसा सब का साथ सब का विकास है मैं सदन से यह पूछना चाहता हूं कि यहां सब्द्र चल रहा है उपसभापती महुद है और इसी संसद से महज 800 मीटर की दूरी पर जंतर मंतर पर खड़े हो करके कारिक्रम आयोजित होता है अभी चार दिन पहले और एक ड् उपसभापती महुद है मैं पूछना चाहता हूं कि दिल्ली पुलिस उसको कोई कारवाई नहीं करती उल्टा जो मीडिया उसको दिखाने का प्रयास करती है उनको नोटिस भेजा जाता है यह कौन से सब का साथ सब का विकास है उपसभापती महुद है यह हम बहुत गंबी सताधारी पार्टी के सांसद है वो अपने कारक्रबों में सारवजनिक मंचों पे खड़े होके कहते हैं कि मुसल्मानों का आर्थिक वहिसकार करो आप कह रहे हैं सब का साथ सब का विकास कैसे होगा सब का साथ सब का विकास जब सताधारी पार्टी के सांसद आर्थिक वहि विकास करने की बात आती है तो लोग सभा में एक भी टिकट ये सक्ताधारी दल किसी मुसल्मान को नहीं देता राज्य सभा में एक भी टिकट किसी मुसल्मान को नहीं देता विधान सभा में जो बड़े-बड़े प्रदेश हैं उसमें एक भी टिकट मुसल्मान को नहीं देत और वो तीन जो नाम के लोग थे मुक्तार अरबास नक्वी साहब एमजे अकबर साहब सेयद जफर इसलाम उनको भी किनारे लगा दिया जाता है ये कौन सा सबका साथ सबका विकास है कहाए का सबका साथ सबका विकास ये नारा ये दावा खोकला है मैंने प्रधान मंत्रीजी के भाषन सुने है जब तीन तलाग पर भी ला रहा था उपसभापती महोदे तो प्रधान मंत्रीजी कहते थे कि मैं अपने मुसलिम बेहनों को हक दिलाना चाहता हूँ उनके न्याय के लिए लड़ रहा हूँ ये बिल मैं उनके लिए ला रहा हूँ, आपने भी सुना होगा वो नारा, मैं तो उन सभापती महोदे भजपन से जिस विद्याले का पढ़ा हूँ, आप संस्कृत का एक स्लोक सुना करता था, कि यत्र नार्यस्त पूछ जनते रमंते तत्र दे उता, मैं इसे सुना करता था, उन सभापती महोदे, और फिर आज जब यहां सदन में खड़ा हूँ, तो मैं पिछले दिनों लाल किले से प्रधान मंतरी जी की लाल किले की प्राचीर से वो भाशन उनकी तकरीर भी सुन रहा था, जब वो कह रहे थे, कि महिलाओं को बिना हक दिलाय देश आगे नहीं उन्हें माला पहनाए जा रहा था, उनका सम्मान किया जा रहा था, यह कौन सा सबका साथ सबका विकास है, उपसभापती महोदे, मैं तो आप से कहना चाहता हूँ, कि जो प्रधान मंतरी जी का इंटर्विव ले, जो फिल्मी स्टार, जो उनसे पूछे कि आप आम चूस के खाते हैं कि काट के खाते हैं, उसके लिए तो रेज कॉर्पेट बिचा है, जो अभिनेत्रियां उनकी विचारधारा के समर्थन में बात करें, समर्थन से ज्यादा आगे बढ़ के बात करें, उनके लिए जेड सिक्योर्टी है, लेकिन वो शारुखान जो पूरी दुनिया में भारत के तिरंगे का मान बढ़ाता है जिसे फीफा वर्लकप में आमंत्रित किया जाता है उसके लिए सोशल मीडिया पे किस तरह के ट्रेंड चलाए जाते हैं कौन सा सबका साथ सबका विकास है महोद है मेरा नाम इमरान है मैं उस पीडा को महसूस करता हूँ जिस पीडा क हर दिन हर दिन देशवक्ती सावित करो चले जाओ वहाँ चले जाओ मैं तो उनसे कहना चाहता हूँ कि तुमने नफरत का जो बाजार सजाया हुआ है तू ये कहता है मुसल्मान पराया हुआ है आजा दिलचीर के दिखलाऊं वतन का नक्षा मेरा भारत मेरी सांसों में समाय हुआ है हम उसको किसी को हर दिन उसका सुबूत नहीं देते फिरेंगे ऐसे में अगर ये बिल मांग करता है कि मुसल्मानों के सैक्षिक और उनके सामाजिक उनके आर्थिक उत्थान के लिए सरकार उस पर ध्यान दे तो फिर तकलीफ क्या है दिक्कत क्या है कि आपका जो न प्रधान मंत्री जी दावा करते थे सबका साथ सबका विकास के नारे के साथ की 2022 में हर व्यक्ति के चट पर घर सर पर छट होगी ये प्रधान मंत्री जी का उद्ध्रित किया गया बयान है लेकिन मैं तो आपसे ये कहना चाहता हूं आप असम उठा के देख लीजे आप मध अब उत्तर प्रदेश उता के देख लीजे एक दैथ्याकार बुल्डोजर है जो चारो तरफ घूम रहा है और जिनके सरों पर छट है भी उन छटों को भी ठीन लेना चाहता है लेकिन क्या प्रधान मंत्री जी से देखते नहीं है क्या भारतियन्ता पार्टी सरकार के जिम आप, पटना के एक जज साहब का स्टेटमेंट सुनिए आप, फिर अदालतों का क्या काम रह जाता है, ऐसे में सबका साथ, सबका विकास कैसे माना जाए उपसभापती महोदे, मैं तो आप से ये कहना चाहता हूँ, कि पूरी दुनिया में कहीं भी जब कोई अल्पसंख्यक सफल होता है, किसी उच्पद पर पहुँचता है, तो हम सारे लोग हमारे तमाम साथ ही खुश होते हैं, रिशी सुनक जब प्रधान मंत्री बनते हैं, तो भारत में जश्ट मनाया जाता है, मुझे वो हम नहीं सुनते हैं, और अगर सुनते हैं, और अगर पाकिस्तान आपके लिए जिन्दाबाद होगा, हमारे लिए हिंदोस्तान जिन्दाबाद है, भारत जिन्दाबाद है मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ मैं भारत का इम्रान हूँ मैं भारत का इमरान हूं महोदे मुझे बोलने दें बाहर भी नहीं बोलने देंगे यहां भी नहीं बोलने देंगे यह कौन सी प्रुवित्ती है उपसभापती महोदे मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ ये जो साजी विरासत अभी आधर्णी हमारे साथी राकेश सिनहा जी बात कर रहे थे कि साजी विरासत अल्प संक्यक बहु संक्यक में बांटना नहीं है मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आधनी जरा सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव रहते हैं रोज चैनलों पर भी बैठते हैं चैनलों पर होने वाली डिवेट का अस्तर देखिए उसको रोकने के लिए हमारी सरकार रत्ती पर भी कोई कदम उठाना चाहती है नहीं उठाना चाहती बढ़ावा देती है यह जो जहरीली बातें करने वाले चैनल है उनके जो प्रमुक हैंकर हैं उनको सुरक्षाएं दी जाती है उनको रोका नहीं जाता कौन सा सबका साथ सबका विकास है यह बिल जिस चीज की बात कर रहा है अभी राकेश सिनहा जी कह रहे थे कि प्रधान मंत्री जी ने कहा तिरंगा यात्रा निकालिये मुझे पूरा विश्वास है कि प्रधान मंत्री जी ने कठुआ के बलादकारी के समर्थन में तिरंगा यात्रा निकालने के लिए कभी नहीं कहा होगा लेकिन फिर भी निकली, लेकिन किसी ने रोका नहीं, किसी ने कोई आवाज नहीं उठाई, उपसवापती महोदे दर्द बहुत सारे हैं, लेकिन ये जो resolution ले करके आएं हैं, उसमें जो सेक्षिक और आर्थिक बातों को उद्रित किया गया है, मैं आपसे अनुरोद करूँग कि इसे देखा जाए, इसे जाचा जाए, गीता जी कह रही थी भारत जोड़ो यात्रा पर कि भारत टूटा कहां है, भारत टूटा नहीं है, भारत को कोई तोड़ भी नहीं पाएगा, भारत को तोड़ने का सपना देखने वालों को हमारी आधरनिया इंद्रा गांधी जी ने दो टुकुड़ों में तोड दिया था, भारत को कोई तोड नहीं पाएगा, लेकिन भारत देश में आर्थिक तोर पर सामाजिक तोर पर जो बठवारा करने की साज़िश मौझूदा सरकार और सरकार के अनुशांगिक संगठन कर रहे हैं जो अनुशांगिक संगठन कर रहे हैं उनको रोपने के लिए सरकार क्या कर रही है मैं अंत में इतना कहना चाहता हूँ उपसभापती महोदे के UPA के शासनकाल के दोरान स्रीमती सोनिया गांधी जी के प्रयास से डॉक्टर मनमोहन सिंग साहब के प्रयास से दलित और अलसंख्यक बच्चों के लिए three residential UPSC की कोचिंग शुरू की गई हमने ये किया और इसी सरकार के दौरान एक TV चैनल ने एक प्रोगाम बनाया जिसका नाम आपको पता है क्या रखा UPSC जिहाद ये शब्द क्या इस देश में सुने जाने लायक है लेकिन सरकार ने क्या किया एक शब्द नहीं बोला माननी उच्चतम नयायले ने संग्यान लिया जब लोग उच्चतम नयायले गए तब वो कारिकर्म डुक सका ऐसे कारिकर्म बनाय जा रहे हैं और सरकार कहरे है कि सबका साथ सबका विकास UPसबापती महोदे मैं अन्त में आप से इतना कहना चाहता हूँ कि ये जो आर्थिक और सामाजिक आधार पर जो बहुत बड़ी खाई है उसको पाटने के लिए ये जो resolution लाया गया है मैं इसका समर्थन करता हूँ तमाम वो शहर जहां अपना छोटा छोटा रोज़गार है जिनका जैसे मुरादाबाद का फीतल उद्योग, अलीगर का ताला उद्योग या देश में जो तमाम शहरों में बुनकर उद्योग है इस सब की बढ़ोतरी के लिए इनको आगे बढ़ाने के लिए संजोने के लिए ये बिल बहुत कारगर रहेगा सैक्षित तोर पे लोगों को आगे लाने के लिए बहुत कारगर रहेगा और मैं अपने सत्ता पक्ष के साथियों से कहना चाहता हूँ कि रिष्टों की ये नाजुक दोरें तोड़ी थोड़ी जाती है अपनी आँखें दुखती हों तो फोड़ी थोड़ी जाती है हम भी इसी देश का हिस्सा है हम आपसे अनुरोथ करते है कि इस रिजूशन को संजीदगी से लिया जाए मैं इसके समर्थन में अपनी बात रख रहा हूँ धन्यवाद